आज का वीडियो बहुत ही दमदार होने वाला है because आज हमारे सामने दो ऐसी कॉम्पैक्ट एसयूवी जिसने मार्केट में तहलका मचा के रखा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, हमारे सामने है टाटा नेक्सॉन और दूसरी तरफ है Maruti breeza। वेल, हमने दोनों ही वेरिएंट का लिया हुआ है सबसे बेस वेरिएंट, यानी कि जिन लोगों का प्राइस बजट थोड़ा सा कम रहता है और लेना चाहते हैं कॉम्पैक्ट एसयूवी और सोचते हैं कि बेस वेरिएंट लेके उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करवा के तो हमारे लिए गाड़ी बहुत ही बेहतर हो जाएगी। तो वेल दोस्तों, इन दोनों में अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि टाटा नेक्सॉन ले या फिर ब्रेजा का एलएक्सआई ले, तो भाई आज का वीडियो सिर्फ और सिर्फ आप ही के लिए, because आज हम बात करेंगे इन डेप्थ में कंपैरिजन करके देखेंगे कि कौन सा है वेरिएंट आपके लिए लेना बेस्ट, टाटा नेक्सॉन या फिर Maruti breeza। वेल दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो it's a humble request, बहुत सारे लोग चैनल पे आते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, फायदा आप ही का होगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है। हाँ, यह है कि अच्छी अच्छी जानकारी आपको मिलती रहेंगी। दोस्तों अगर बात करी जाए टाटा नेक्सॉन के बारे में तो टाटा नेक्सॉन नो डाउट बहुत ही बेहतरीन कॉम्पैक्ट एसयूवी है, सबसे ज़्यादा मतलब बिकने वाली कॉम्पैक्ट एसयूवी यही मानी जाती है। और इसमें दोस्तों अगर देखा जाए तो पेट्रोल में सिर्फ और सिर्फ अगर जो इसका बेस वेरिएंट है एक्चुअली वो सिर्फ और सिर्फ पेट्रोल में ही अवेलेबल है, जो कि आपको एक्स शोरूम कीमत पड़ता है सात लाख सत्तर हज़ार रुपये। ऑन रोड तकरीबन ये आपको आठ लाख तिरसठ हज़ार रुपये का ये पड़ जाता है। बेस वेरिएंट की सबसे अच्छी बात तो दोस्तों ये है कि एक तो इंजन परफॉर्मेंस का बहुत ही बेस्ट है। फ्रंट में आपको हैलोजन बेस हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, प्रोजेक्टर बेस, और दूसरा चीज़ आपको इसमें डीआरएल भी देखने के लिए मिलेगा। प्लस में नीचे आपको डीआरएल टाइप का जो लग रहा है एक्चुअली ये इंडिकेटर का वर्क करता है फ्रंट में। फॉग लैम्प्स वगैरह आपको इसमें नहीं मिलते हैं। और इस गाड़ी में जो इंजन मिलता है वो बहुत ही ज़बरदस्त इंजन मिलता है। इसमें मिलता है 1.2 लीटर टर्बो चार्ज रिवोट्रेन इंजन आपको मिलेगा, जो कि आपको ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का है। थ्री सिलेंडर इंजन है, ये थोड़ी सी कमी है, बट 118 बीएचपी पावर प्लस 170 एनएम का टॉर्क गाड़ी चल करके देती है। अब अगर बात किया दोस्तों Maruti breeza के बारे में तो no doubt Maruti Brezza is one of the best compact SUV just because it has 1.5 litre engine. जी हाँ दोस्तों, सबसे पावरफुल इंजन आपको पेट्रोल में मारुति ऑफर करती है और शायद यही एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। एंड सेकंड थिंग दोस्तों, ये आपका फोर सिलेंडर इंजन है एंड इसमें आपको मिलता है K fifteen C smart hybrid engine. 2022 के अभी लास्ट में इन्होंने स्मार्ट हाइब्रिड इंजन को लॉन्च किया था, जिसमें कि क्या है आपको पावर तो अच्छी मिलेगी मिलेगी, प्लस में क्या रहेगा दोस्तों आपको इसमें माइलेज भी बहुत ही बेहतरीन मिल जाता है। और गाड़ी फोर सिलेंडर है तो ये नॉइस तो बिल्कुल भी नहीं करती है। अगर मैं बात करूं इसके फ्रंट लुक्स के बारे में तो इसमें भी आपको प्रोजेक्टर बेस्ड हेडलैम्प्स आपको मिल जाती है, डीआरएल आपको नहीं ऑफर किए जाते हैं, बट इसका लुक्स आपको बहुत ही मस्कुलर सा लुक आपको देखने के लिए मिलता है। और पहली वाली Maruti breeza से तो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लुक आपको इसमें देखने के लिए मिलता है। देख सकते हैं दोस्तों फ्रंट में हैलोजन बेस्ड प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स आपको मिलते हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत लगते हैं। एंड दोस्तों अगर बात की जाए सेफ्टी पर्पज से तो Maruti breeza भी सेफ्टी पर्पज से बहुत ही बेहतर है, because इसको मिले ग्लोबल एनकैप में फोर रेटिंग स्टार, वहीं पे टाटा नेक्सॉन को मिले फाइव स्टार, नो डाउट बहुत ही बेहतर है। बट यहाँ पे एक सबसे बड़ी चीज़ है कि आज के समय में क्या है कि जो पावर बहुत बेहतर चाहिए, दूसरा साइलेंट इंजन, तो वो आपको मारुति ब्रेजा ऑफर करती है। हालांकि टाटा नेक्सॉन में थ्री सिलेंडर इंजन है, थोड़ा सा नॉइजी हो जाता है। अगर नॉइजी की मैं बात करूँ तो जस्ट बिल्कुल ये आपस में एक दूसरे के मतलब अपोजिट कह सकते हैं कि नेक्सॉन और मारुति ब्रेजा का नॉइज के मामले में भाई बिल्कुल अलग अलग दूर दूर का नाता है, अपोजिट डायरेक्शन। जस्ट because उसमें क्या है फोर सिलेंडर इंजन मिलता है, इसमें आपको थ्री सिलेंडर इंजन मिलेगा। अगर दोस्तों बात की जाए साइड प्रोफाइल के बारे में तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं इसका टायर प्रोफाइल है one ninety five oblique sixty R sixteen का टायर साइज आपको मिल जाता है। इसमें आपको व्हील कवर नहीं मिलेंगे, इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ ये आपका स्टील का रिम मिल जाता है। और सबसे ज़्यादा हाई ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर करने वाले टाटा नेक्सॉन है, दो सौ दस एमएम का ग्राउंड क्लियरेंस, दो सौ नौ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिलेगा। अगर देख सकते हैं बॉडी कलर आपको पूरा मिलेगा। अगर बात की डोर हैंडल्स प्लस में ओ आर एम, वो आपको ब्लैक कलर में आपको देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा इस चीज़ को अपग्रेड किया जा सकता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगेगा। बट हाँ, एक चीज़ जो मेरे को बहुत ही अच्छी बिल्कुल नहीं लगती है टाटा के नेक्सॉन के बेस वेरिएंट पे, वो है दोस्तों इसमें सेंटर लॉकिंग नहीं ऑफर की जाती है। अगर इसमें टाटा नेक्सॉन में अगर कंपनी बेस मॉडल में सेंटर लॉकिंग ऑफर करते हैं तो बहुत ही बेहतर रहेगा। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मारुति ब्रेजा के साइड प्रोफाइल की बात की जाए तो इसमें आपको व्हील कवर मिलते हैं। टायर साइज थोड़ा सा आपको थिकनेस ज़्यादा मिलेगी, लाइक इसमें आपको two fifteen oblique sixty R sixteen का टायर साइज आपको मिलता है और दो सौ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिलेगा। दो सौ दस का नहीं मिलेगा, लेकिन कम भी नहीं है, ज़्यादा भी नहीं है भाई, बहुत ही ज़बरदस्त है। दो सौ एम का ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाता है। टायर का साइज बहुत ही बेहतर मिल जाता है। व्हील कवर गाड़ी के अंदर रखे हुए हैं भाई, व्हील कवर आपको इसमें आराम से मिल जाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे बॉडी कलर आपको O R V M plus में बॉडी कलर डोर हैंडल्स मिलते हैं, जिसमें आपको सेंटर लॉकिंग ऑफर की जाती है। इंडिकेटर आपके ओ आर वी एम्स में ही आपको मिलेंगे, आप अंदर से ही इंडिकेटर्स को कंट्रोल कर पाएंगे, ये सबसे बड़ी चीज़ है। अगर बात की जाए दोस्तों इसके रियर प्रोफाइल के बारे में तो रियर प्रोफाइल में देख सकते हैं जो टाटा नेक्सॉन की जो रियर टेल लैंप है एक्चुअली एलईडी में मिलती है और ये थोड़ी सी काफ़ी खूबसूरत लगती है। लाइक देख सकते हैं आप इसमें रोबोटिक्स टाइप की बनाई गई है, अच्छी लगती है। लेकिन इसमें डीफॉग और वॉशर वाइपर ऐसा कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। हाई स्टॉप माउंट लाइट आपको मिल जाता है, छोटा सा स्पॉइलर आपको मिलेगा और यहाँ पे शार्क एंटीना वगैरह आपको नहीं ऑफर किया जाता है। नीचे आपको दो पार्क फोर पार्किंग सेंसर मिलेंगे, प्लस में दो रिफ्लेक्टर आपको इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पे टाटा का लोगो देखने के लिए मिल जाता है और देख सकते हैं दोस्तों ये है रियर प्रोफाइल टाटा का नेक्सॉन का। फाइव स्टार रेटिंग है, ये सबसे सेफ्टी पॉइंट है इस गाड़ी का। अगर आपको बूट ओपन करना है तो आप बाहर से एक्सेस नहीं कर पाएंगे, आपको अंदर से इसे ओपन करना पड़ेगा। और यहाँ पे दोस्तों देख, देख रहे हैं सबसे ज़बरदस्त चीज़ इसका भाई बूट स्पेस। नेक्सॉन में क्या है, साढ़े तीन सौ लीटर का बूट स्पेस मिलता है, तो बूट स्पेस आपको बहुत ही तगड़ा मिलेगा। पार्सल ट्रे आपको नहीं ऑफर की जाती है इसमें। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। हाँ, एक चीज़ और अच्छी बात है दोस्तों, इसमें आपको टायर पंक्चर किट भी आपको मिलती है, तो ये सबसे ज़बरदस्ती लगी मेरे को। नीचे आपका स्पेयर व्हील रखा है जो कि सेम साइज में आपको ऑफर किया जाता है। आप देख रहे हैं आर सिक्सटीन का आपको यहाँ पे ऑफर मिलेगा, आपको एक साइज कम होके नहीं मिलेगा। ये सबसे अच्छी बात लगी मेरे को।
वेल, ये six speed manual gear box के साथ में आती है। ऑन the other hand अगर बात की जाए मारुति ब्रेजा के बारे में दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं इसकी भी टेल लैम्प बहुत ही खूबसूरत लगती है, पहले से अपग्रेड है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। ब्रेजा की बैचिंग आपको मिल जाती है। इसका जो लुक्स है, बहुत सारे लोग रेंज रोवर से भी मतलब कंपैरिजन करते हैं। वाइट एंड ब्लैक अगर आप रूफ करवा ले तो बहुत ही ज़बरदस्त लगती है मारुति की ब्रेजा। ब्रेजा आपको सेपरेट में लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं शार्क फिन एंटीना आपको ऑफर किया जाता है और यहाँ पे स्पॉइलर आपको मिल जाता है, डिफॉगर वगैरह आपको इसमें नहीं मिलेगा। स्मार्ट हाइब्रिड की बैचिंग यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं। इसका स्मार्ट हाइब्रिड ना बहुत ही ज़बरदस्त है, मतलब गाड़ी इतनी ज़्यादा साइलेंट चलती, इतनी ज़्यादा साइलेंट, कई बार तो आप गाड़ी में बैठे होंगे आपको पता भी नहीं चलेगा कि गाड़ी ऑन है, मतलब इतना ज़्यादा साइलेंट इंजन आपको इससे मिलता है। और ये आपको हेल्प करती है ट्रैफिक में चलाने में, वहाँ पे मतलब कि आपको माइलेज बेहतर मिलेगा, प्लस में थोड़ा सा वहाँ पे बहुत ही साइलेंट चलेगी, आपको चलाने में बहुत मज़ा आएगी। इसका जो मतलब बूट स्पेस है वो साढ़े तीन सौ लीटर तो नहीं है, बट तीन सौ अट्ठाईस लीटर का मिलता है, कम भी नहीं है ज़्यादा भी नहीं है, ठीक ठाक से आपको मिलेगा इसमें दोस्तों। पार्सल ट्रे आपको इसमें भी नहीं ऑफर की जाती है। बूट स्पेस तीन सौ अट्ठाईस लीटर, स्पेयर व्हील आपका यहाँ पे रखा हुआ है, यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, जो आपको यहाँ पे सेम are sixteen का मिल जाता है स्पेयर व्हील। और ये है दोस्तों इसका इंटीरियर। हाँ है पीछे साइड आपको हेडरेस्ट आपको इसमें नहीं ऑफर किए जाते हैं, वो दे देते तो और बेहतरीन था, वो आपको सेकंड बेस में मिलना स्टार्ट हो जाता है। सो, दोस्तों आप चलते हैं गाड़ी के अंदर देख लेते हैं। सो, अगर टाटा की नेक्सॉन को ओपन करना हो तो आपको मैनुअली की से ही ओपन करना पड़ता है, इसमें लॉक ऑन लॉक का बटन नहीं मिलेगा। ये थोड़ा सा मेरे को अच्छा नहीं लगा बिल्कुल भी सच में, बिकॉज सेंटर लॉकिंग यार आज के समय में बहुत ही होना ज़रूरी, कंपलसरी है, मस्ट कह सकते हैं। कार है तो मतलब सेंटर लॉकिंग तो चाहिए ही चाहिए भाई। अगर बात की जाए इंटीरियर के बारे में तो इसका इंटीरियर आपको काफ़ी प्रीमियम फील कराएगा। सीट की कुशनिंग है पर्सनली मेरे को बहुत अच्छी लगी सच में, मतलब इसकी जो कुशनिंग है, अगर आप पीछे बैठेंगे ना भाई बिल्कुल ऐसा लगेगा बिल्कुल आप सोफा में बैठे हुए हैं, वो वाली फीलिंग आपको पूरा यहाँ पे मिल जाती है। सीट की कुशनिंग नो डाउट बहुत बेहतर है। ट्राई एरो थीम बेस आपको इंटीरियर मिल जाता है सीटों में, यहाँ पे देख सकते हैं। डुअल टोन आपको इंटीरियर आपको मिलेगा। फ्रंट की दो पावर विंडो आपको मिल जाती है, रियर में आपको हाथों से ही काम चलाना पड़ेगा। इसमें भी थोड़ा सा टाटा पीछे रह गया है कि उसे भी पावर विंडो कर देना चाहिए था। 2023 के टाइम में कौन हाथों से ऊपर नीचे करेगा विंडो, ये थोड़ा सा देखना चाहिए कंपनी को। हालांकि देख सकते हैं दोस्तों स्टीयरिंग वगैरह नॉर्मल आपको मिलेगा, सिर्फ आपको हॉर्न मिलेगा। यहाँ पे आपको की से गाड़ी को ऑन ऑफ करना पड़ेगा। बीच में आपको पियानो फंक्शन दी जाती है, कोई भी मीडिया कंट्रोल्स कुछ भी आपको इसमें नहीं ऑफर किए जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये आपका इंटीरियर है। सिक्स गियर मैनुअल स्पीड के साथ में गाड़ी आ जाती है। इसमें आपको सेफ्टी पर्पज से बहुत सारी चीज़ें दी जाती है, लाइक एबीएस, ब्रेक असिस्ट, दो एयर बैग्स मिलेंगे, ट्रैक्शन कंट्रोल आपको मिलेगा, हिल असिस्ट मिलता है, ईबीडी आपको मिलेगा, ईएससी भी मिलता है, प्लस में आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। और सबसे ज़बरदस्त फाइव स्टार ग्लोबल एनकैप की रेटिंग आपको ऑफर की जाती है। फुल डिजिटल एमआईडी मीटर आपको यहाँ पे मिलता है देखने के लिए, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छा लगता है।
और Tata Nexon में सबसे अच्छी बात लगती है मेरे को, इसमें मिलते हैं तीन ड्राइविंग मोड, जो कि काफ़ी बेहतर इको स्पोर्ट और सिटी मोड आपको यहाँ पे ऑफर किया जाता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले तो ये देखिए, इससे जो नॉब्स हैं, एसी के नॉब्स हैं, काफ़ी प्रीमियम आपको मिलते हैं, हाथों से करने पड़ेंगे मैनुअली, और अच्छा लगता है यहाँ पे देखने में। अगर आपको बूट ओपन करना है तो यहाँ पे नीचे राइट साइड पे एक बटन दिया हुआ है, उससे आप डायरेक्ट अपने बूट को एक्सेस कर पाएंगे। बीच में चार्जिंग पॉइंट भी आपको मिल जाता है। पहले एक्चुअली टाटा आपको चार्जिंग पॉइंट बेस मॉडल में नहीं ऑफर करती थी, बट इसमें ऑफर किया हुआ है। और बीच में आप देख सकते हैं दोस्तों, ये आपको ड्राइविंग मोड भी आपको इसमें मिलते हैं, तो वो चीज़ मेरे को बहुत अच्छी लगी। इसमें काफ़ी प्रीमियम फील कराती है। इको, सिटी और स्पोर्ट तीन ड्राइविंग मोड मिलते हैं, जैसे आप अपनी फ्यूल इफिशिएंसी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। हालांकि इसका जो ए आर आई माइलेज है वो सेवनटीन के एम पी एल का माइलेज आपको मिलता है। इंजन इसमें टर्बो चार्ज आपको मिलेगा। ग्लव बॉक्स बहुत ही प्रीमियम मिलता है। यहाँ पे दो आपको मिलते हैं सन सनग्लास होल्डर एक्चुअली यहाँ पे नॉर्मल सा है, इसे आप ओपन क्लोज नहीं कर सकते, आप डायरेक्ट रखिए फिर अपने मैनुअली आप इसे निकाल सकते हैं। सो दोस्तों ये है आपकी टाटा की नेक्सॉन। अगर आपको ओ आर वी एम एडजस्टमेंट कुछ भी करना है वो आपको मैनुअली हाथों से ही करना पड़ेगा, आपको अंदर से कोई भी इलेक्ट्रॉनिक एक्सेस आपको इसमें नहीं ऑफर किया जाता है। Now move on to Maruti Brezza. So Maruti Brezza में आपको यहाँ पे सेंटर लॉकिंग ऑफर की जाती है और की में आपको लॉक अनलॉक का बटन भी आपको मिलता है। तो ये चीज़ सबसे अच्छी लगी बेस वेरिएंट में, बेसिक चीज़ें सारी आपको ऑफर की जाती हैं। ऐसा नहीं कि कुछ चीज़ें आपको बाहर से कराना पड़ेगा या बाद में आप एक्स्ट्रा पैसा दे रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपको नहीं मिलेंगी। भाई मैं बाद में ओवरऑल कंक्लूजन भी करूंगा कि कौन सा लेना आपके लिए बेस्ट रहेगा, वो सारी चीज़ें भी हम लोग बात करेंगे। पहले देख लेते हैं इंटीरियर में क्या क्या है। सो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे इसका ब्लैक थीम इंटीरियर बेस आपको ऑफर किया जाता है और चारों पावर विंडो आपको ऑफर की है, आपको हाथों से नहीं करना पड़ेगा। प्लस में इसका जो ओ आर वी एम है ना, ओ आर वी एम भी आप अंदर से ही बैठे बैठे कंट्रोल कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं। ये सबसे अच्छी बात लगी। बस आपको हाथों से ओपन एंड क्लोज करना पड़ेगा, एडजस्टमेंट आप अपने अंदर से ही कर सकते हैं, वो पॉइंट आपको इसमें मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं सीट की कुशनिंग इसकी भी बहुत ही अच्छी मिल जाती है, काफ़ी कंफर्टेबल मिलती है आपको। इसमें फैब्रिक अपहोल्स्ट्री आपको इसमें ऑफर की जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं हेडरेस्ट एडजस्टेबल आपको मिल जाता है driver and co driver side पे। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्शन कंट्रोल इसमें भी आपको मिलेगा, बहुत ही ज़बरदस्त है। हालांकि Maruti breeza आपको five speed manual gear box के साथ में ऑफर की जाती है। इसका माइलेज बहुत ही प्रीमियम है, ट्वेंटी के एम पी एल का माइलेज मिलता है। इवन कई बार तो मैंने एक ऑनरशिप रिव्यू किया था, उन्होंने बताया था उन्होंने को बाईस से पच्चीस का भी माइलेज मिला है भाई। मतलब स्मार्ट हैबिट आपको इतना ऑफर कर रही है, ये सबसे ज़बरदस्त चीज़ है। आपने अगर वो नहीं देखा है ऑनरशिप तो मैं डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल देता हूँ, वहाँ पर जाके उनको आराम से देख सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई भी मीडिया के कंट्रोल्स आपको नहीं ऑफर किए जाते हैं। देख सकते हैं ये आपका मैनुअल जो एम I D metre है वो आपको देखने के लिए मिल जाता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। बीच में आपको स्पीडोमीटर दिखाएगा, लेफ्ट और राइट, लेफ्ट साइड में आपका आरपीएम है, राइट साइड आपको स्पीडोमीटर मिलेगा। क्लॉक भी आपको मिल जाती है और बाकी ओडोमीटर आपको बाकायदा हर एक चीज़ आपको प्रॉपर यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है।
तो ये है आपकी मारुति ब्रेजा। अगर बात की जाए दोस्तों सेफ्टी पर्पज से तो इसमें भी आपको एबीएस मिलेगा, सेंटर लॉकिंग आपको मिलता है, दो एयरबैग्स आपको मिलेंगे, इंजन इमोबिलाइजर आपको मिलता है, क्रैश सेंसर मिलेगा, EBD, ESC, idle start stop function, ISOFIX child seat mount, hill assist, four star in global NCAP, wheel covers, ये सारी चीज़ें आपको इसमें ऑफर की जाती हैं। बहुत ही अच्छी बात लगी मेरे को। आप स्टीयरिंग एडजस्टमेंट कर सकते हैं टिल्ट वे में, टेलीस्कोपिक आपको नहीं मिलेगा। मीडिया कंट्रोल्स आपको कुछ भी नहीं मिलते हैं, ना ही आपको ऑडियो सिस्टम यहाँ पे मिलेगा। एसी के जो नॉब्स आप देख रहे हैं यहाँ पे मैनुअल आपको एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। नीचे आपको ट्वेल्व वाट का चार्जिंग सॉकेट आपको मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। और उसके नीचे आप अपना फ़ोन वगैरह आप आराम से रख पाएंगे। ये सबसे अच्छी बात लगी मेरे को। फाइव गियर मैनुअल स्पीड के साथ में गाड़ी आती है। नो डाउट पहले से मारुति ब्रेजा में बिल्ड क्वालिटी वाइज बहुत सारी चीज़ें इंप्रूव करी गई हैं, चलाने में भी बहुत ही तगड़ी लगती है, बहुत ही ज़्यादा शानदार लगती है। लेकिन दोस्तों मारुति ब्रेजा में क्या है कि इसमें आपको 1.5 लीटर इंजन मिलता है, जिसका मतलब दोस्तों ये है कि ये भले ही सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी के अंदर आ जाती है, लेकिन इसमें क्या है कि इसमें आपको टैक्स थोड़ा सा ज़्यादा पे करना पड़ता है। इसमें आपको 28% जीएसटी प्लस में 22% कंपनसेशन कंपनसेशन आपको सेस देना पड़ेगा, ये यानी कि टोटल आपको 50% टैक्स गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है इसके एक्स शोरूम प्राइस में दोस्तों। इसलिए थोड़ी सी ये महंगी हो जाती है कंपेयर टू टाटा नेक्सॉन। यहाँ पे आपको ऑन रोड की प्राइस की मैं बात करूँ तकरीबन साठ हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे अगर नेक्सॉन से कंपेयर करते हैं तो। लेकिन उस साठ हज़ार में आपको एक बेटर इंजन, बेटर माइलेज ये और बेटर फीचर्स भी आपको मिल जाते हैं, क्योंकि अगर आप नेक्सॉन में देखेंगे तो आपको सेंटर लॉकिंग करवाना पड़ेगा, म्यूजिक सिस्टम आपको करवाना पड़ेगा, प्लस में अंदर आपको ओ आर एम एस के कंट्रोल्स आपको नहीं ऑफर किए जाते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ इसमें आपको इंजन जो है वो स्मार्ट हाइब्रिड आपको नहीं मिलता है। Mileage compare to Brezza Nexon में आपको नो डाउट कम ही मिलेगी। पावर थोड़ा सा वहाँ पे ज़्यादा मिलेगा because 170 एन एम का टॉर्क आपको नेक्सॉन में मिलता है। थ्री सिलेंडर है, वहीं पे क्या है 136 एन एम का टॉर्क आपको मिलता है मारुति की ब्रेजा में। तो यहाँ पे वो चीज़ें आपको देखनी है कि आपको किस टाइप का पावर चाहिए। अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए then go for Nexon. अगर आप 136 एन एम टॉर्क में खुश हैं तो I think go for Brezza. एक परफेक्ट इंजन आपको मिल जाता है, परफेक्ट सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। लेंथ वाइज अगर मैं बात करूँ तो मारुति ब्रेजा थोड़ी सी लंबी है, और अगर मैं विड्थ वाइज बात करूँ तो थोड़ी सी कम चौड़ी है मारुति ब्रेजा, यानी कि नेक्सॉन थोड़ी सी ज़्यादा चौड़ी है। अगर हाइट में दोस्तों देखेंगे तो हाइट में मारुति ब्रेजा थोड़ी हाइट में आपको थोड़ी सी ज़्यादा लगेगी, सोलह सौ पचासी एम एम का मिलेगा। बाकी व्हील बेस भी मारुति ब्रेजा का थोड़ा सा ज़्यादा आपको मिल जाता है। बाकी सेफ्टी वाइज दोनों ही गाड़ियाँ ऑलमोस्ट सेम है। Hill assist, E B D, E S C, ये सारी चीज़ें आपको दोनों ही गाड़ियों में आराम से मिलेगा। हाँ, मारुति ब्रेजा में आपको रियर में हेडरेस्ट नहीं आपको ऑफर किया जाता है, वो आपको टाटा के नेक्सॉन में आपको मिलेगा।
और रियर सीट की मैं बात करूँ तो नो डाउट नेक्सॉन की जो रियर सीट है उसमें आपको बहुत ही कंफर्टेबल मिलेगा। और एक चीज़ सबसे बड़ी ज़बरदस्ती मारुति ब्रेजा आपको रियर में एसी भी मिलता है, ये चीज़ आपको टाटा की नेक्सॉन में नहीं मिलती है। सो, अगर आप मेरे से पूछते हैं कि मैं कौन से लेना पसंद करूंगा दोनों गाड़ियों में, सो, मेरा मुझे अगर लेना होगा तो मैं जाऊंगा मा, मारुति ब्रेजा में, just because engine performance is good, बहुत ही साइलेंट है, अच्छा माइलेज मिलता है और फीचर थोड़े से ज़्यादा आपको ऑफर किया जाता है जो कि आपको टाटा की नेक्सॉन में नहीं मिलना। आपका क्या सजेशन है कमेंट करके जरूर बताइए। उम्मीद करते हैं अच्छा लगा होगा। Thank you so much guys, मिलते हैं नए वीडियो के साथ में।